भारत माता की आज के इस गरिवामय करकम में इस काठल की वीर धरापर भारत सरकार के सड़क परिवानम राजमर्ग मंत्री और हम सब के लोगपरियनेता आधनी नितिन गड़करी जी का इस बेवाड और काठल की वीर धरापर मैं अपनी होर से और आप सब की होर से स्वागत और अभिनलन करता हूँ इस कारिकम में जुड़े हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री जी यहां उपस्तित भारत सरकार के कैंद्री मंत्री मानित ओमर साब बजनलाल जाटव जी हमारे लोगसवा के सांसद मानित कना कटारा जी आदर ने दिया जी यहां उपस्तित सभी दिकारी गन और पूरे इस वर्चुल माध्यम से जुड़ेवे सभी लोगों को मैं अभार प्रकर करता हूँ उन सब की होर से कि आदर नी नितिन गड़करी जी ने परताबगर जैसे जीले को एक बहुत बड़ी सोगात दी और आज इस कारिकरम में यहां आने का समय दिया इसके लिए मैं शेत्र की जनतां कि आप सब का आपका मान्नी मंत्री मोधे का अपनी को से बहुत बहुत आभार प्रकर करता हूँ यहां उपस्तित हमारे बड़चाडी के विधायक मोदे हमारे अमरजी भी बैठे हैं हमारे निमामा जी भी बैठे हैं विधायक जी सब की ओर से आज परताबगड में रिंग रोड का सिलानियास हो रहा है और इसके साथ ही कई ऐसे बड़े प्रीज कई ऐसी सडकों का लगबग 5,600 करोड रुपे की योजनाओं का उदगाटन और सिलानियास होने वाला है यह अपना अपने अद्बुते इस शेत्र के इस प्रदेश की विकास के लिए और मैं संसुदिक शेत्र की बात करूँ एक नहीं मुंबई एक्स डिया हो यह राजस्तान आंपको जो आपने जो राजस्तान को दिया है वो राजस्तान कभी बूलना ही सकता में आदनी मंत्री मो दे ज्यादा कुछ नहीं कहते मैं आपका पुना में अपनी और से रदय की कहराएं से हम जिस रोड से आये हैं निमबाडा से प्रताबगड होते वे दाहुद यह कैसा रोड है जहां ट्रैफिक तो जादा है लेकिन रोड छोटा है अगर यह हम मांगें के कुछ नहीं आज नहीं कल नहीं जब भी आपको क्योंकि सामरिया सेट के पास जब भी जाते हैं तो कुछ उनकुछ आशिरवान मिलता है और हम कभी आपके पास आये तो हम खाली हाथ लोट के नहीं आये इसलिए यह शेत्र की बांग थी तो जब भी जहां जब हो यह मेरा और से आपको आग रहता पुना आप यहां के लिए समय दिया इस शेत्र की जनता की ओर से मैं पुना आपका विशेश रूप से आभार प्रकर करते वे अपनी मानी को विराम देता हूं बहुत बहुत धनिवाद